हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल KEYOF SUCCESS में। तो आज मैं बताने वाला हूँ तत्वों का आवर्त वर्गीकरण, top 25 VVI objective question, subject chemistry है class 10th का, ठीक है। और इसके पहले जितने भी चैप्टर है chemistry और physics में, उन सभी का chapterwise प्लेलिस्ट बना हुआ है। वीवीआई किसी में 25 vvi objective question वहाँ पे अपलोड किया गया है। तो जो भी स्टूडेंट 2021 में मैट्रिक का एग्ज़ाम देने वाले हैं तो उनके लिए ये video बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो प्लीज़ video को बिना स्किप किए आप लोग लास्ट तक देखें ताकि आपका एग्ज़ाम में एक भी क्वेश्चन ना छूटे। तो चलिए हम video में स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 है कि आवर्त सारणी में कितने वर्ग होते हैं। ठीक है, आवर्त सारणी में कितने वर्ग होते हैं। ऑप्शन ए में है 8, ऑप्शन बी में है 9, ऑप्शन सी में है 7, ऑप्शन डी में है 18। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा पहला का ऑप्शन डी यानी कि 18। ठीक है, आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या 18 है, तो पहला का ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखेंगे कि आवर्त सारणी में कितने आवर्त होते हैं। ठीक है, पहले क्वेश्चन में वर्ग की बात हुई, दूसरी क्वेश्चन में क्या है कि आवर्त सारणी में कितने आवर्त होते हैं। तो पहला ऑप्शन है आठ, आठ, ऑप्शन बी है 9, ऑप्शन सी है 7, ऑप्शन डी है 18। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि 7। ठीक है, आवर्त सारणी में आवर्तों की संख्या कितनी होती है 7, और वर्गों की संख्या कितनी होती है 18। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर तीसरा देखेंगे कि आधुनिक आवर्त सारणी में कितने वर्ग और आवर्त होते हैं। आधुनिक आवर्त सारणी में कितने वर्ग और आवर्त होते हैं। पहला ऑप्शन है 18 वर्ग 9 आवर्त, ऑप्शन बी है 9 वर्ग और 18 आवर्त, ऑप्शन सी है 7 वर्ग 9 आवर्त, ऑप्शन डी है 8 वर्ग 9 आवर्त। तो तीसरा का ऑप्शन हो जाएगा ए यानी 18 वर्ग और 9 आवर्त। ठीक है, आधुनिक आवर्त सारणी में 18 वर्ग और 9 आवर्त होते हैं। तो तीसरा का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही। क्वेश्चन नंबर 4 देखेंगे कि मेंडलीफ आवर्त सारणी में कितने वर्ग हैं। ठीक है, मेंडलीफ आवर्त सारणी में कितने वर्ग हैं। पहला ऑप्शन है 8, दूसरा ऑप्शन है 9, तीसरा ऑप्शन है 7 और ऑप्शन 4 है 18। तो चौथा का हो जाएगा बी यानी 9। ठीक है, मेंडलीफ आवर्त सारणी में 9 वर्ग होते हैं, तो फोर्थ का हो जाएगा ऑप्शन बी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5, आधुनिक आवर्त सारणी का आधार है। ठीक है, आधुनिक आवर्त सारणी जो है वो किस आधार पे तैयार किया गया है। ऑप्शन ए में है परमाणु द्रव्यमान, ऑप्शन बी में है परमाणु संख्या, ऑप्शन सी है परमाणु आयतन और ऑप्शन डी है परमाणु भार। तो 5 का हो जाएगा ऑप्शन बी यानी परमाणु संख्या। ठीक है, आधुनिक आवर्त सारणी का जो आधार है वो क्या है, परमाणु संख्या है।
आगे है क्वेश्चन नंबर छः में, आधुनिक आवर्त सारणी में कितने आवर्त और कितने समूह हैं? ठीक है, कितने आवर्त और कितने समूह हैं? तो ऑप्शन ए है सात आवर्त अठारह समूह, ऑप्शन बी में है नौ आवर्त अठारह समूह, ऑप्शन सी है अठारह आवर्त नौ समूह, ऑप्शन डी है आठ आवर्त अठारह समूह। तो सिक्स का हो जाएगा ऑप्शन ए यानी सात आवर्त अठारह समूह। ठीक है, आधुनिक आवर्त सारणी में कितने आवर्त हैं? सात आवर्त हैं और अठारह समूह हैं। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात में, आधुनिक आवर्त सारणी में आज तक ज्ञात तत्व है। ठीक है, अभी तक मतलब फिलहाल में आधुनिक आवर्त सारणी में आज तक जो ज्ञात तत्व है वो तत्वों की संख्या कितनी है? ऑप्शन ए है 112, ऑप्शन बी है 114, ऑप्शन सी है 102 और ऑप्शन डी है 141। तो जो हमारे पीरियडिक टेबल में आप लोग निकाल कर देखिएगा पीरियडिक टेबल में तो उसमें कुल तत्वों की संख्या कितनी रहती है? 114। ठीक है, तो सात का हो जाएगा ऑप्शन बी 114। किसी किसी में जो अगर जो पुराना वाला होगा पीरियडिक टेबल तो उसमें 112 ही दिया होगा, लेकिन अगर अभी की बात करें फिलहाल तो 114 आवर्त आवर्त सारणी में कितने तत्व हैं? 114 आधुनिक आवर्त सारणी में। तो सेवन का हो जाएगा ऑप्शन बी सही आंसर। क्वेश्चन नंबर आठ देखेंगे कि आवर्त सारणी में क्षैतिज कतारों को क्या कहते हैं? ठीक है, क्षैतिज कतारों को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है वर्ग, ऑप्शन बी है आवर्त, ऑप्शन सी है अपरूप, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो आठ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी आवर्त। ठीक है, क्षैतिज कतारों को क्या बोला जाता है? आवर्त। तो आठ का हो जाएगा ऑप्शन बी सही आंसर। क्वेश्चन नंबर नाइन देखेंगे कि निम्नलिखित में से सिलिकॉन क्या है? ठीक है, निम्नलिखित में से सिलिकॉन क्या है? धातु है या अधातु है या फिर उपधातु है या इनमें से कोई नहीं। तो नाइन्थ का हो जाएगा ऑप्शन सी यानी उपधातु। ठीक है, सिलिकॉन क्या है, कैसा तत्व है? उपधातु है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस में कि मेंडलीफ आवर्त सारणी में तत्वों के वर्गीकरण का आधार था। ठीक है, मेंडलीफ आवर्त सारणी में तत्वों का जो वर्गीकरण किया गया वो किस किस आधार पर किया गया था? पहला ऑप्शन है परमाणु के द्रव्यमान, ऑप्शन बी है परमाणु संख्या, ऑप्शन सी है परमाणु आयतन और ऑप्शन डी है परमाणु भार। तो टेंथ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी परमाणु द्रव्यमान। ठीक है, मेंडलीफ आवर्त सारणी में तत्वों का जो वर्गीकरण किया गया वो परमाणु द्रव्यमान के आधार पर पर किया गया था। तो टेंथ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही आंसर। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह में दिया गया है कि आवर्त सारणी में प्रथम वर्ग के सदस्य है अम्लीय धातु, ऑप्शन बी है क्षारीय धातु, ऑप्शन सी है अक्रिय गैस, ऑप्शन डी है मिश्र धातु। तो ग्यारह का हो जाएगा ऑप्शन बी यानी क्षारीय धातु। ठीक है, आवर्त सारणी में जो प्रथम वर्ग होता है वो क्षारीय धातु का सदस्य है। तो ग्यारह का हो जाएगा ऑप्शन बी सही आंसर। क्वेश्चन नंबर बारह में दिया गया है कि आवर्त सारणी में शून्य समूह का तत्व है।
पहला ऑप्शन है हाइड्रोजन, ऑप्शन बी है हीलियम, ऑप्शन सी है कार्बन और ऑप्शन डी है लिथियम। तो बारह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी हीलियम। ठीक है, हीलियम जिसका सिंबल क्या होता है, संकेत एच ई। ठीक है, हीलियम का संकेत क्या होता है, एच ई। ये जो संकेत है ना, आप लोग कम से कम परमाणु संख्या तीस तक सभी का आप लोग इसका जो संकेत है वो याद कर लीजिएगा। ठीक है, किसी का भी संकेत आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। जैसे लोहा, लोहा का संकेत क्या होता है, लोहा का संकेत होता है एफ ई। ठीक है, तो इस तरह से आप लोग कम से कम तीस को याद कर लीजिएगा ताकि एग्जाम में आपको कोई परेशानी ना हो। कहीं से भी पूछ सकता है, तीस के अंदर से ही पूछेगा लेकिन। तो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह में कि मीथेन में कितने सहसंयोजक बंधन होते हैं। ठीक है, मीथेन में कितने सहसंयोजक बंधन होते हैं। ऑप्शन ए है दो, ऑप्शन बी है चार, ऑप्शन सी है छः, ऑप्शन डी है आठ। तो जो मीथेन में जो सहसंयोजक बंधन की संख्याएं होती है वो चार होती हैं। तो तेरह का हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह में अमोनिया का अणु में नाइट्रोजन एवं हाइड्रोजन के परमाणुओं की संख्या का अनुपात है। अमोनिया जो होता है उसमें नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के परमाणु की संख्या का अनुपात बताना है। तो ऑप्शन ए है दो रेशियो एक, ऑप्शन बी है एक रेशियो दो, ऑप्शन सी है एक रेशियो तीन, ऑप्शन डी है तीन रेशियो एक। तो चौदह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि एक रेशियो तीन। नाइट्रोजन को जो परमाणु की संख्या है वो एक है और हाइड्रोजन परमाणु तीन है। तो चौदह का हो जाएगा ऑप्शन सी यानी एक रेशियो तीन। आगे देखते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन में कि लोहे की परमाणु संख्या क्या है। ठीक है, लोहे की परमाणु संख्या क्या है। सबसे पहले आप ये बताइए कि लोहा का सिंबल क्या होता है। अभी थोड़ा देर पहले हम बताए लोहा का सिंबल क्या होता है, इसका आप लोग कमेंट बॉक्स में हमें बताइए कि लोहा का सिंबल क्या होता है, संकेत। तो चलते हैं कि लोहे की परमाणु संख्या क्या है। ऑप्शन ए में है तेईस, ऑप्शन बी है छब्बीस, ऑप्शन सी है पच्चीस और ऑप्शन डी है चौबीस। तो पंद्रह का हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि छब्बीस। ठीक है, लोहा का परमाणु संख्या क्या होती है, एटॉमिक नंबर पच्चीस छब्बीस। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर सोलह में ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन के परमाणु की संख्या होती है। ऑप्शन ए में है एक, ऑप्शन बी में है दो, ऑप्शन सी में है तीन, ऑप्शन डी में है चार। तो सोलह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी दो। ठीक है, ऑक्सीजन के परमाणु की संख्या कितनी होती है ओजोन के एक अणु में, दो गो। तो सोलह का ऑप्शन हो जाएगा बी सही आंसर। क्वेश्चन नंबर सत्रह में देखेंगे कि हीलियम कैसा तत्व है। ठीक है, यहाँ पे गलत टाइप हो गया है, तव लिखा गया। ठीक है, हीलियम कैसा तत्व है, अक्रिय तत्व है, क्रियाशील तत्व है, सक्रिय तत्व है या फिर उदासीन तत्व है। तो जो हीलियम जो है वो अक्रिय तत्व होता है। ठीक है, हीलियम कैसा तत्व है, अक्रिय। तो सत्रह का हो जाएगा ऑप्शन ए सही आंसर।
आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह में कि निम्नलिखित में सबसे अधिक अभिक्रियाशील हैलोजन कौन है? ठीक है, निम्नलिखित में सबसे अधिक है अभिक्रियाशील हैलोजन कौन है? पहला में है फ्लोरीन, ऑप्शन बी में है क्लोरीन, ऑप्शन सी है ब्रोमीन, ऑप्शन डी है आयोडीन। तो इनमें से हो जाएगा ए ऑप्शन यानी फ्लोरीन। फ्लोरीन जो है वो सबसे अधिक अभिक्रियाशील हैलोजन है। तो अठारह को हो जाएगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में देखेंगे कि आवर्त सारणी के समूह एक के तत्व को क्या कहते हैं। ठीक है सर, आवर्त सारणी के समूह एक के तत्व क्या कहलाते हैं? सामान्य तत्व, संक्रमण तत्व, क्षार धातु या फिर लेंथेनाइड्स। तो उन्नीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि क्षार धातु। ठीक है, आवर्त सारणी में समूह एक के जो तत्व हैं वो क्षार धातु कहलाते हैं। तो उन्नीस का हो जाएगा ऑप्शन सी सही आंसर। क्वेश्चन नंबर बीस में है कि मैग्नीशियम आवर्त सारणी के किस समूह का सदस्य है? मैग्नीशियम का क्या होता है संकेत, ये हमें कमेंट बॉक्स में बताइए आप लोग। ठीक है कि मैग्नीशियम का संकेत क्या होता है। तो मैग्नीशियम आवर्त सारणी के किस समूह का सदस्य है? समूह एक का, समूह दो का, अधातु तत्वों का, समूह आठ का। तो जो मैग्नीशियम जो है वो समूह दो का तत्व है यानी ऑप्शन बी। ठीक है, मैग्नीशियम कौन से समूह में आते हैं? समूह दो में। तो ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। क्वेश्चन नंबर इक्कीस में है कि किसने कहा कि तत्वों के मूल गुणधर्म उनके परमाणु संख्या है, न कि परमाणु द्रव्यमान। ठीक है, ये बात जो है वो किसने कहा था? लोथर मेयर ने, मोजले ने या मेंडलीफ या फिर बोर ने? तो ये जो बात जो था वो मोजले ने बोले थे। ठीक है, मोजले ने क्या बोला था कि जो तत्वों के जो मूल गुणधर्म है वो परमाणु की संख्या होती है, न कि उसके परमाणु द्रव्यमान होती है। ये बात मोजले ने बोला था। तो इक्कीस का ऑप्शन हो जाएगा बी सही। आगे है क्वेश्चन नंबर बाईस में, आधुनिक आवर्त सारणी में बाईं से दाईं ओर जाने पर परमाणु का साइज यानी आकार जो है वो क्या होता है? ऑप्शन ए है बढ़ता है, ऑप्शन बी घटता है, ऑप्शन सी अपरिवर्तित रहता है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बाईस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि बढ़ता है। जब भी हम आधुनिक आवर्त सारणी में बाईं से दाईं ओर अगर जाएंगे तो जैसे जैसे बाईं से दाईं जाएंगे तो जो परमाणु का जो साइज होता है यानी परमाणु का आकार वो क्या होता है, बढ़ते जाता है। तो बाईस का ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर तेईस में है कि मेंडलीफ का जन्म कब हुआ था? ठीक है, मेंडलीफ का जन्म कब हुआ था? अठारह सौ चौंतीस में, अठारह सौ पैंतीस में, अठारह सौ छत्तीस में या अठारह सौ सैंतीस में? तो तेईस का हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि अठारह सौ चौंतीस में। ठीक है, मेंडलीफ का जन्म कब हुआ था? अठारह सौ चौंतीस ईस्वी में। तो तेईस का हो जाएगा ऑप्शन ए सही आंसर। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस की जब मेंडलीफ ने अपना कार्य आरंभ किया तब कितने तत्व थे? जब मेंडलीफ ने ये जो आवर्त सारणी यानी कि आवर्त सारणी जो जो पीरियोडिक टेबल है उस पर अगर ये आरंभ किया था, जिस दिन जिस टाइम में ये शुरुआत किया था उस टाइम जो तत्वों की संख्या है वो कितनी थी? ऑप्शन ए में है साठ, ऑप्शन बी में है इक्कीस इकसठ, ऑप्शन सी है बासठ और ऑप्शन डी है तिरसठ। तो जिस टाइम मेंडलीफ ने ये कार्य आरंभ किया था उस टाइम तत्वों की संख्या कितनी थी? तिरसठ। ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर, चौबीस का ऑप्शन डी सही हो जाएगा।
आगे है लास्ट क्वेश्चन 25 नंबर, किसी भी तत्व की संयोजकता कैसे निर्धारित की जाती है? किसी भी तत्व की संयोजकता कैसे निर्धारित की जाती है? इलेक्ट्रॉन की संख्या से, ऑप्शन बी है प्रोटॉन की संख्या से, ऑप्शन सी न्यूट्रॉन की संख्या से और ऑप्शन डी इनमें से कोई, इनमें से सभी। तो इनमें हो जाएगा 25 का ऑप्शन नंबर ए यानी कि इलेक्ट्रॉन की संख्या से। हम किसी भी तत्व की संयोजकता कैसे निर्धारित कर सकते हैं? उसकी इलेक्ट्रॉनों की संख्या से। तो 25 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही आंसर। अगर मेरे video अच्छा लगा होगा तो अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए ताकि उनको भी कुछ मदद मिल पाए। और जो भी स्टूडेंट class 10th में अगर इनका सभी का पीडीएफ चाहिए तो हर एक video के डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ का लिंक दिया रहता है, आप वहां से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। और जो भी मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बगल में लगे बेल आइकन पर भी प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाले हर एक video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाए।